असलाम लेकुम बच्चों कैसे हैं आप सब आज हम करेंगे यूनिट 3 वेरियेशन्स के तमाम MCQs चलिएंज स्टार्ट करते हैं नमबर वन इन अरेशू, ए रेशू बी, ए इस काल, इस रेशू में ए को क्या कहते हैं देखें, A का भी एक नाम है और B का भी एक नाम है तो उसने पुचा के भाईया, A को क्या कहते हैं क्या कहते हैं, relation कहते हैं, antecedent कहते हैं, consequence कहते हैं, none of these, क्या कहते हैं सिंपल सा आपने बताना है, सिंपल सा यह question पुझा गया है, जिन बचो को पता होगो वो बता देंगे, जिन को नहीं पता होगो वो तुपका लगा देंगे तो बचो पहले को हम कहते हैं, antecedent, सो हम choose करेंगे option B को, ओके हो गया, number two, inner ratio, x ratio, y, अब देखें, पहले हमने मालूम किया था, a का नाम, अब हम मालूम करें, second का नाम, y का, y को क्या कहते हैं, अब वो ही option है आपके पास, relation है, antecedent है, consequent है, none of these है, तो y को क्या कहेंगे, y को कहे option, c option हमारा right है, तो हम choose करेंगे option c को, number three, inner proportion, a ratio, b, proportion, c, ratio, d, a, and d, are card, देखें, य एक proportion है, ratio तो दो values का दिम्यान हो गई थी, अब ये चार values आगे, अब यहाँ पर proportion हो गई, ठीक है, एक value है, a, एक value है, d, इन दोनों को हम क्या कहेंगे, धोड़ा सा समझ लें इनको, जह द वाली, ठीक है, इनका एक नाम है, और ये जो दो values अंदर वाली है, दर्म्यान वाली है, इनका अलग नाम है, examiner ने हमसे पूछना है, कि इन दो values को आप क्या कहते है, इनका क्या नाम है, तो बच्चों ये देखें, ये extreme position पर है, एक इस तरफ है, एक इस तरफ है, extreme position पर न, C ratio D, B and C are called, पहले हैं, इन values का अप मालूम किया, उसने A और D का, अब मालूम कर रहा है, भई, B और C को क्या कहते हैं, चलो A और D का पता लग गया, extremes है, तो B और C को क्या कहते हैं, means कहते हैं, extremes कहते हैं, for proportional कहते हैं, none of these, क्या कहेंगे बच्चों, इनको हम कहते है, mean, ये दर का answer है, सो हम choose करेंगे option A को, number 5, in continued proportion, A ratio B, A is equal to B ratio C, A, C is equal to B square, B is said to be dash proportional between A and C, क्या कहेंगे बच्चों, B को हम क्या कहेंगे, third proportional कहेंगे, fourth proportional कहेंगे, means proportional कहेंगे, या फिर none of these, इसमें कोई answer नहीं है, बताएं बच्चों, सोचें और ठिक करें, तो बच्चों, आपने पतने कौन सा answer सोचा होगा, अपने दिमाह में देखेंगे, ये देखो, दोनों क्या है, mean में है, ये extreme में है, और ये mean में है, तो ये B is said to be mean proportional between A and C, ठीक है, तो option यहाँ अपन होगा हमारा सही C, सो हम चोज़ करते है option C को, number six, in continued proportion, A ratio B is equal to B ratio C, C is said to be dash proportional to A and B, अब बूच लिया है उसमें बच्चों, C को क्या कहोगे, भई, C is said to be third, fourth, mean, क्या कहेंगे, तो यहाँ देखें, दो तो एक तरह की है, न, one होगे, ये two होगे, और ये third होगे, तो हम यहाँ पर कहेंगे, third proportional to A and B, third कहाँ पर है, ये option है, तो हम चूज़ करते हैं बच्चों, A option को, okay हो गया, number seven, find X in proportion, four ratio X, proportion, five ratio 15, so, बच्चों, यहाँ आप टिक किजे, right answer को, मेरे खिल में यहाँ जो right answer होगा, वो होगा, option D, so मैं तो जूज़ करूँगा, option D को, अब आप बताएं, आपका answer क्या है, और 12 आता है, answer के नहीं आता, तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से मेरा answer 12 आया, यहाँ देखें, extreme position को आपस में multiply कर दिया, हमने, और mean को आपस में multiply कर दिया, 15, 4, 60 आगे, और यह हो गया, 5, 12, 60 आगे, 5, 12, 60 होता है, तो 12 answer, 12 is equal to X, तो X की value हमार पास क्या निकला ही, 12, तो इसलिए बच्चों मैंने 12 को पहले ही tick कर दिया था, आच्छा, आगे चलते हैं, number 8, if u directly proportional हो, v square के then, यह directly जो है proportional, इसको हम change कर सकते हैं, proportionality constant से, ठीक है, इसकी जगा हम क्या put कर देंगे, is equal लगा देंगे sign, equal का sign, और k लगा देंगे proportionality constant, तो u is equal to हो जाएगा k v square, यह हमारा answer जो होगा, रस रही होगा, option b, सो हम choose कर लेंगे option b को, number 9, if y square directly proportion हो, 1 by x cube k, then, यहां भी बचों वही बात है, यह जो directly proportional का sign है, इसको हम change कर देंगे, किस से change करेंगे, proportionality constant k से change कर देंगे हम, और यहां पर equal का sign आ जाएगा, यहां दे is equal to k over x cube है, आगे हमें जाने की जरूवत ही नहीं है, यही हमारा answer होगा, option a हमारा right answer है, तो हम choose कर लेते है option a को, number 10, if u over v is equal to ho v over w, or equal ho k, then, चार option है, इसमें से आपने एक right answer को choose करना है, यहां देखें बचों यह value भी k equal है, और यह value भी k equal है, चलें इसको solve करते हैं, यहां जाएं, u over v is equal to k, v over w is equal to k होगा, ठीक होगा, w यहां पर चला जाएगा, तो v की value का बन जाएगी, v is equal to w k, अब यहां पर क्या किया हमने, v को यहां पर लेगे, k को निचे लिए, यहां व की value यहां आगे हमारा पास u over k, v की value यह जो थी न, w k, इसको हम यहां पूट कर दे जाएं, w k आगे हमारे पास, clear हो की बात, अब यह जो आपके पास k है, k को हम यहां ले जाएंगे, square हो जाएगा, और u की value हमें मालूम हो जाएगी, u की value देखें, options में हमने u की value मालूम करनी है, तो यहां में u की value आजाएगी, w k square के, ठीक है, अब यह कहां पर है, w k square, w k square option a में है, option a को हम select कर लेते हैं, यह लें जी, चलें आगे चलते हैं, number 11, the third proportional of x square and y square is, third proportional आपने मालूम करना है, x square and y square का, आजाएं यहां पर इसको solve करते है, x square, ratio y square, proportion y square and ratio z हो गया, ठीक हो गया, extreme को multiply किया, x square z हो गया, और mean को multiply गया, y square हो गया, z is equal to y square over x square आजाएगा, आपके पास, तो यहां पर देखिए, यह कहां पर है, यह देखिए, option c I think right है, so option c को हम choose कर लेते हैं, number 12, the fourth proportional w of x ratio y, proportion v ratio w is, इसको भी बच्चो हम solve कर लेते हैं, यहां आजाएं, extreme को multiply करेंगे, x, w, और mean को multiply करेंगे, y, v हो जाएगा, आपके पास, ठीक है, अब यहां अपने w find out करना है, तो x को हम नीचे ले जाएगे, y, v over x आजाएगा, y, v over x आपके पास कहां है, यहां पर है, option b में, तो हम choose कर लेते हैं, option b को, कितना असान है ना बचो, number 13, if a ratio b is equal to x ratio y, then alternative property is, क्या होगी, option a सही होगा, b सही होगा, c सही होगा, या फिर d सही होगा, तो हम पहले इस property को देख लेते हैं, a ratio b is equal to x ratio y, अगर हो, तो क्या होगा बचो, हम main की position change कर देंगे, x को b की जगा पर ले जाएंगे, और b को x की जग करेंगे, a over x कर देंगे, और b over y कर देंगे, तो यहां पर हमारा answer क्या होगा, यहां पर I think, हमारा answer होना चाहिए, option a, बिलकुल, option a को हम select कर लेंगे, number 14, if a ratio b is equal to x ratio y, then invertendo property is, नाम कितने अजीब अजीब से रखे हैं, scientist ने, चलें बचो इसको थोड़ा सा solve करते हैं, a ratio b is equal to x ratio y, यहां हम क्या करेंगे, इस property में, यहां की position को change कर देंगे, और यहां की position को आपस में change कर देंगे, a की जगा पर b और b की जगा पर a आ गया, यहां पर x की जगा पर y और y की जगा पर x आ गया, अब हम क्या करेंगे, इसको divide कर देंगे, b by a हो जाएगा, y by x हो जाएगा तो ये कहाँ पर है? ये है option D में तो हम चूज़ करते हैं option D को number 15 if A by B is equal to C by D then component property is कौन सा option ठीक होगा? A, B, C या फिर D इस property में क्या होता है बचो? A over A plus B लिख देते हैं और यहाँ पर C over C plus D लिख देते हैं यह देखें यहाँ पर लिखा हुआ है तो हमारा A option बिल्कुल ठीक होगा तो हम चूज़ करते हैं option A को